नमस्कार, छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से मैं सुनील कुमार हमारे राजनीतिक विश्लेषक शशांक तिवारी के साथ फिर यहाँ मौजूद हूँ। कल कुछ घंटे हमने इस बारे में बात की थी कि मतदान किस तरह से हुआ, उसका क्या मतलब है, और हमने एक डेढ़ दर्जन अलग-अलग विधानसभा सीटों का विश्लेषण भी किया था कि उसमें जो उम्मीदवार हैं उनसे वहाँ पे कैसी तस्वीर बन रही है।
जी।
अब मतदान के आंकड़े पूरी तरह से फाइनल हो गए हैं, अब उनमें कोई फेरबदल की गुंजाइश नहीं बची है। अभी जो 70 सीटों का मतदान हुआ है ये 75 फीसदी हुआ है।
जी।
जो पहले दौर में 20 सीटों का मतदान हुआ था, जिसमें जंगल, बस्तर का इलाका, मोहला मानपुर का इलाका, कवर्धा का जंगल का इलाका, जिसमें जंगल का आदिवासी गांव ये ज़्यादा थे, वहाँ पे 78 फीसदी वोट डले थे, ज़्यादा डले थे शहरों के मुकाबले।
जी।
लेकिन क्या कह सकते हैं, शहर में रईस ज़्यादा पढ़े लिखे लोग रहते हैं जो अपने आप को शहरी कहते हैं, जो गांव के लोगों को गवैया कहते हैं, हिकारत की नज़र से देखते हैं गांव के लोगों को, उनका वो हाल है, इनका ये हाल है।
जी।
अभी 70 सीटें जो हैं इनमें ज़्यादा हिस्सा शहरी इलाकों का था, कम हिस्सा इनमें जंगल के गांवों का था। अब आप देखिए इसमें बड़ी दिलचस्प कुछ एक बातें हैं। इन 70 सीटों पे मतदान तो 75 फीसदी के आसपास हुआ है, शायद थोड़ा सा ज़्यादा हुआ है 75 फीसदी से, जीरो पचहत्तर दशमलव शून्य आठ इतना फीसदी वोट डले हैं।
जी। ज़ीरो एट।
लेकिन कुछ सीटें जो हैं उनके मतदान देखने लायक हैं। इनमें से एक है कुरुद। कुरुद में अजय चंद्राकर, जो भाजपा के एक सबसे बड़े नेता रहे हुए हैं पिछले 15 साल में, विधानसभा में सबसे सक्रिय रहते हैं, वो वहाँ से बीजेपी के कैंडिडेट हैं। उनके मुकाबले कांग्रेस की महिला प्रत्याशी हैं तारिणी चंद्राकर, जिनके पति पिछली बार एक निर्दलीय कैंडिडेट के रूप में नीलम चंद्राकर लड़कर 60,000 या कितने वोट पा चुके हैं, 60,000 वोट पा चुके हैं।
तारिणी चंद्राकर, साठ साठ हज़ार वोट। जी।
वहाँ पर इस बार सीधी लड़ाई है, अजय चंद्राकर और कांग्रेस कैंडिडेट के बीच सीधी लड़ाई है।
बिल्कुल।
इस सीधी लड़ाई में वहाँ की पोलिंग 90% से ज़्यादा पहुँच गई है। ये छत्तीसगढ़ के 2023 के इस चुनाव में सबसे ज़्यादा पोलिंग वाली कॉन्स्टिट्यूएंसी है, 90.17 फीसदी। छोटा नहीं होता, इतना मतदान बहुत होता है। इसके तुरंत बाद में इससे बिल्कुल अलग किस्म की एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है सिहावा।
सिहावा ये सरहदी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, प्रदेश के एकदम उड़ीसा के सरहद तरफ की है ये कॉन्स्टिट्यूएंसी, कुछ हिस्सा लगता है।
जी। कुछ हिस्सा लगता है।
वहाँ सत्तासी दशमलव छः चार ये आदिवासी रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी है सिहावा।
हाँ बिल्कुल।
यहाँ
अंबिका मरकाम कांग्रेस से
अंबिका मरकाम ये वहाँ कांग्रेस की कैंडिडेट है,
और भाजपा से श्रवण मरकाम।
भाजपा से श्रवण मरकाम ये कैंडिडेट हैं। यहाँ सत्तासी दशमलव छः चार फीसदी वोट डले हैं यहाँ पे। खरसिया, खरसिया बड़ी चर्चित सीट है, हम कई बार चर्चा कर चुके हैं। अर्जुन सिंह के बाई इलेक्शन के समय नंद कुमार पटेल जो नक्सल हमले में शहीद हुए, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी ऐसा कई तरह से चर्चित है वो। वहाँ छियासी दशमलव छः सात फीसदी वोट डले हैं, ये तीसरे नंबर पे है पोलिंग परसेंटेज में।
जी।
इसके तुरंत बाद है बिंद्रा नवागढ़। बिंद्रा नवागढ़ मेरे ख्याल से आदिवासी सीट है ये, है ना, इधर धमतरी वगैरह के आगे है बिंद्रा नवागढ़, ये भी किनारे की सीट है राज्य के एक तरफ की।
हाँ जी बिल्कुल। हाँ। जी बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
यहाँ पे छियासी फीसदी से ज़्यादा वोट डले हैं। एक है धर्मजयगढ़, यहाँ भी छियासी फीसदी वोट डले हैं। ये पांच विधानसभा क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ छियासी फीसदी या इससे ज़्यादा वोट डले हैं, इसलिए इनको ध्यान रखने की ज़रूरत है। दूसरा, तीन विधानसभा क्षेत्र ऐसे हैं जहां पे वोटों का परसेंटेज एकदम से बढ़ा है, पिछले चुनाव से इस चुनाव में एकदम से बढ़ा है।
बहुत।
इसमें अंतागढ़, बस्तर की सीट है अंतागढ़, वहाँ पे इस बार seven nine point seven nine percent, बड़ा अच्छा, जैसा ऐसा नंबर कार के नंबर प्लेट के लेने के लिए लोग आरटीओ में पैसा देते हैं, पैसा देते हैं ना, फीस पटाते हैं, मैं रिश्वत की बात नहीं बोल रहा हूँ। Seven nine point seven nine percent Antagarh में, यहाँ पाँच दशमलव तीन चार फीसदी बढ़ गया है वोट पिछली बार से, बड़ा जंप है। दूसरा, कोंटा की एक सीट, ये भी बस्तर है, ये तीनों सीट जो हम गिना रहे हैं तीनों बस्तर की हैं। कोंटा, कोंटा से कवासी लखमा जी लड़ रहे थे, वहाँ तिरसठ फीसदी से ज़्यादा वोट डले हैं, वहाँ पर सात दशमलव आठ चार फीसदी बढ़ गए हैं पिछले चुनाव से वोट, ऐसा ही है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
दंतेवाड़ा सीट, दंतेवाड़ा आपको ध्यान होगा महेंद्र कर्मा की सीट थी, उनका परिवार बाद में उनकी पत्नी लड़ी, उनके बाद अब बेटा लड़ रहा है वहाँ से।
बेटे। जी।
वहाँ पे 69.88 फीसदी वोट डले हैं, नौ दशमलव दो छः परसेंट वोट बढ़ गए, नौ दशमलव दो छः परसेंट वोट बढ़ गए, छोटा नहीं होता इतना, करीब करीब दस परसेंट वोट बढ़ गए वहाँ पे। चलिए, आज लेकिन एक दिलचस्प बात करने के लिए हम यहाँ पे मौजूद हैं। बड़ी दिलचस्प बात है वो। वो बात है रायपुर और बिलासपुर।
जी।
एक अपने आप को गर्व से छत्तीसगढ़ की राजधानी कहता है एक शहर, दूसरा शहर अपने आप को छत्तीसगढ़ की न्यायधानी कहता है बिलासपुर, चूँकि वहाँ हाई कोर्ट है।
जी। जी।
ऐसा ही है।
बिल्कुल।
इन दोनों शहरों की सीटों को अगर देखें तो बड़े दिलचस्प आंकड़े हैं इसके।
जी।
आपको मैं बतलाऊं, छत्तीसगढ़ की जो सीटें हैं जिसमें सबसे बड़ी सी, बड़ा शहर जो है रायपुर है, यहाँ चार सीटें हैं।
जी।
ठीक है, चार सीटें हैं यहाँ पे, रायपुर उत्तर, दक्षिण, पश्चिम और रायपुर ग्रामीण।
बिल्कुल।
पूरब क्यों नहीं है मुझको पता नहीं है, दिशा एक छोड़ दी है इन्होंने, हो सकता है किसी ज्योतिष का टोटका रहा हो, पूरब नाम न रखा जाए ऐसा।
जी। जी।
तो ये चार सीटें हैं यहाँ पे। इन चार सीटों का हाल आप देखिए, इन चार सीटों का मतदान का प्रतिशत देखिए। इनमें बड़े बड़े दिग्गज चुनाव लड़ रहे थे, बड़ी चर्चा थी इन सीटों की। और आपको मैं रायपुर शहर का हाल बताऊं जिन्होंने नहीं देखा होगा, यहाँ किसी मतदाता को 500 मीटर से ज़्यादा अपने पोलिंग बूथ के लिए नहीं जाना पड़ता।
जाना
गली गली में यहाँ पे पोलिंग बूथ हैं, घनी आबादी है, यहाँ पर लोगों के पास गाड़ियाँ हैं, यहाँ पर कार्यकर्ता हैं। यहाँ पूरे प्रदेश में दोनों ही पार्टी कांग्रेस और बीजेपी के कार्यकर्ताओं का सबसे बड़ा घनत्व यहीं पर है।
जी। बिल्कुल।
आबादी के अनुपात में कार्यकर्ता जो हैं यहाँ पे खूब कार्यकर्ता हैं, शहर है, घना शहर है, खूब कार्यकर्ता हैं। लेकिन वोट डालने में क्या हुआ उसको थोड़ा समझने की ज़रूरत है। ये आंकड़े मैं आपको गिनाना चाहता हूँ, इसको ध्यान से सुनिएगा। रायपुर यहाँ से हम शुरू करते हैं, चलिए रायपुर पश्चिम से चालू करते हैं, जहाँ से कि विकास उपाध्याय कांग्रेस के मौजूदा विधायक और भाजपा के पंद्रह साल मंत्री रहे हुए राजेश मूणत, जो कि पिछला चुनाव हार गए थे, वो फिर से बीजेपी के कैंडिडेट हैं।
जी। जी। मुनत जी।
वहाँ पे पचपन दशमलव नौ चार, छप्पन फीसदी से कम, छप्पन फीसदी से कम वोट डले हैं। रायपुर उत्तर, ये उत्तर वो है जहाँ से कुलदीप जुनेजा दो बार के विधायक हैं, वही उम्मीदवार हैं अभी वहाँ से।
जी। बिल्कुल। जी। जी।
वहाँ से भाजपा के पुरंदर मिश्रा उम्मीदवार हैं।
जी। जी।
कांग्रेस के एक बड़े बहुत ही अति संपन्न बागी उम्मीदवार हैं वहाँ से अजीत कुकरेजा।
अजीत कुकरेजा जी।
भाजपा की एक और आ, ओडिया समाज की एक महिला है सावित्री जगत, वो भी बागी है।
जगत जी। जी।
तो एक कांग्रेस के बागी, एक भाजपा के बागी, दो बड़े बड़े दिग्गज वहाँ पे, चार कैंडिडेट वहाँ पे हैं, एक्टिव हैं वहाँ पे, बड़ा खर्च हो रहा है मैंने सुना है।
जी।
उस रायपुर उत्तर में पचपन दशमलव पाँच नौ, छप्पन यहाँ भी नहीं पहुँच पाया, छप्पन फीसदी से कम है यहाँ पर भी। अब मैं एक सीट और बतलाता हूँ आपको, ये है रायपुर ग्रामीण। रायपुर ग्रामीण में अट्ठावन दशमलव पाँच पाँच फीसदी है, साठ फीसदी ये भी नहीं पहुंच पाया। दक्षिण का कितना है फीसदी?
उनसठ दशमलव नौ नौ।
दक्षिण का उनसठ है, लेकिन कुछ आंकड़े मैं अभी देख रहा था चुनाव आयोग के, शायद वो साठ फीसदी पार किया ही है उसने। चुनाव आयोग के आंकड़ों में थोड़ा सा देखने में अलग अलग वेबसाइट पे कुछ देखने में फर्क आ रहा है, लेकिन मैं आपको ये वेबसाइट में अभी जो है आंकड़े मैं ये आपको बतलाता हूँ। उनसठ या साठ फीसदी है दक्षिण का, जहाँ से बृजमोहन अग्रवाल हैं, जहाँ से महंत राम सुंदर दास हैं, छोटे पार्टियों के और भी उम्मीदवार हैं, जहां से रायपुर के मेयर एजाज ढेबर चुनाव संचालक हैं महंत राम सुंदर दास के।
हाँ। जी। जी। जी।
इतने सीनियर विधायक हैं, उनको किसी संचालक की ज़रूरत नहीं है। ऐसे हालत में 59.99 फीसदी, साठ फीसदी इसमें नहीं छुआ है, ऐसा चुनाव आयोग की वेबसाइट कह रही है।
जी।
अब एक बात को समझने की ज़रूरत है कि इन चारों सीटों पे मिलके भी पचपन, अट्ठावन, उनसठ फीसदी ही है मतदान, साठ फीसदी नहीं हुआ रायपुर शहर का मतदान, अट्ठावन उनसठ फीसदी पे रुक गया है।
जी। जी। बिल्कुल। जी।
एक बड़ी दिलचस्प बात यह है, अगर रायपुर के शहर के नक्शे को आप देखें तो इसके इर्द गिर्द दूसरे विधानसभा क्षेत्र इसको छूते हुए हैं। कौन से छूते हुए हैं? हम शुरुआत करते हैं धरसीवा से, जो रायपुर जिले की ही सीट है।
जी। जी।
जिस रायपुर ग्रामीण सीट से धरसीवा की सीट लगी हुई है, रायपुर ग्रामीण सीट में अट्ठावन दशमलव पाँच पाँच, साढ़े अट्ठावन फीसदी वोट डले हैं। धरसीवा में साढ़े सतहत्तर फीसदी से ज़्यादा डले हैं। फर्क कितना हो गया है? शायद उन्नीस फीसदी का फर्क हो गया है। ऐसा ही है, उन्नीस फीसदी का फर्क अगल बगल की दो सीटों पे।
जी।
सतहत्तर दशमलव छः चार फीसदी वोट डले हैं धरसीवा में। गांव का इलाका है पूरा का पूरा, शहर का इलाका बहुत कम है, वहाँ पे नगर पालिका वगैरह जरूर है, लेकिन इलाका गांव का है ज़्यादा वहाँ पर।
बिल्कुल। जी। जी। बिल्कुल।
और वहाँ पर रायपुर शहर का नाम के लिए ग्रामीण है, शहर का इलाका है, उससे करीब करीब उन्नीस फीसदी वोट ज़्यादा डले हैं धरसीवा में।
जी।
हम दूसरी तरफ आते हैं, धरसीवा से लगा हुआ इलाका जो है, रायपुर शहर से लगा हुआ दूसरा इलाका वो आरंग है।
जी।
आरंग से शिव डहरिया म्यूनिसिपल मिनिस्टर हैं, वो लड़ रहे हैं।
बिल्कुल। जी।
आरंग में छिहत्तर दशमलव नौ आठ, कोई कसर नहीं रह गई इसको सतहत्तर मानने में। अगर आप इसको सतहत्तर मान लेते हैं तो ये भी रायपुर ग्रामीण से 19 फीसदी ज़्यादा वोट डले हैं यहाँ पे। रायपुर ग्रामीण के एक तरफ वहाँ से 19 फीसदी ज़्यादा, दूसरे तरफ वहाँ से 19 फीसदी ज़्यादा, ये आरंग का हाल हो गया। ठीक है, अब मैं एक कॉन्स्टिट्यूएंसी और बतलाता हूँ आपको, अभनपुर।
जी।
अभनपुर भी ग्रामीण से लगी हुई है, ग्रामीण चूंकि किनारे किनारे का है इसलिए।
बिल्कुल जी।
अभनपुर में तिरासी दशमलव चार चार फीसदी वोट डले हैं। ये रायपुर से जाने कितना, मुझको उतना कैलकुलेटर नहीं आता है, लेकिन ये कम से कम 25 फीसदी ज़्यादा वोट डले हैं यहाँ पे।
जी।
25 फीसदी ज़्यादा वोट लगी हुई कॉन्स्टिट्यूएंसी में, शहर से 25 फीसदी ज़्यादा वोट लगी हुई ग्रामीण कॉन्स्टिट्यूएंसी में डल रहे हैं।
जी।
ठीक है, एक सीट और है यहाँ से लगी हुई, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की पाटन, वो भी पूरी की पूरी ग्रामीण सीट है।
सिटी।
रायपुर शहर और मुख्यमंत्री की सीट, इसके बीच में कुल एक पुल है, कुल एक नदी है, खारून नदी।
पुल है। जी। बिल्कुल।
नदी के उस पार कॉन्स्टिट्यूएंसी बदल जाती है। चौरासी दशमलव एक दो फीसदी, यानी पच्चीस छब्बीस फीसदी से ज़्यादा का फर्क है अगल बगल की दो कॉन्स्टिट्यूएंसी में। मैं ये बात बतलाना चाहता हूँ आपको कि रायपुर शहर की चारों तरफ की छूती हुई जितनी कॉन्स्टिट्यूएंसी हैं जो हमने गिनाई हैं, धरसीवा, आरंग, अभनपुर और पाटन, चार कॉन्स्टिट्यूएंसी, भीतर की चार कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है इसके मुकाबले 19 फीसदी, पच्चीस फीसदी, छब्बीस फीसदी ऐसा ज़्यादा वोट डल रहा है किनारे के ग्रामीण कॉन्स्टिट्यूएंसी में।
जी।
क्या हो गया है यहाँ पे इस शहर में, आखिर हो क्या गया है? इस शहर में तो बड़े-बड़े सांडों की लड़ाई जैसे चल रहा था, यानी मूणत और विकास उपाध्याय बीच की लड़ाई जो है, दो दिग्गजों की लड़ाई।
बिल्कुल।
अखबार वाले सांड वगैरह शब्द इस्तेमाल नहीं करते, दिग्गज लिखते हैं वो। लेकिन ऐसी लड़ाई चल रही थी, ऐसे सींग उलझे हुए थे, पाँच साल भी एक दूसरे के खिलाफ बयान दिए हैं।
बिल्कुल।
दोनों बहुत संपन्न हैं, अति संपन्न कैंडिडेट हैं दोनों, और लड़ रहे हैं दोनों पूरी ताकत से।
जी।
वोट नहीं डाल रहे हैं, वोटर वोट नहीं डाल रहे हैं। क्या वजह है ऐसी, क्या वजह है, क्या वजह है कि बृजमोहन अग्रवाल लड़ रहे हैं, उनके मुकाबले राम सुंदर दास लड़ रहे हैं। राम सुंदर दास को पीछे रख के या बगल में रख के या सामने रख के एजाज ढेबर लड़ रहे हैं, ऐसे ही था।
जी। बिल्कुल।
इसके बाद वोट नहीं डल रहे हैं यहाँ पर। कुलदीप जुनेजा, पुरंदर मिश्रा, अजीत कुकरेजा, ऐसे बड़े-बड़े कैंडिडेट लड़ रहे हैं, कोई कहता है मैं नाम नहीं लूँगा, कोई कहता है इनमें से एक दस करोड़ रुपए खर्च कर रहे हैं, मैं नहीं जानता, मैं नाम लूँगा इलेक्शन ऑब्जर्वर मेरे से हिसाब मांगेंगे, मैं नहीं बोल रहा हूँ नाम। कहते हैं एक का एक कैंडिडेट इतना खर्च कर रहे हैं, वोट नहीं डाल रहे हैं, आप पैसा खर्च कर रहे हो। इनमें से हर कॉन्स्टिट्यूंसी में लोगों का अंदाज ये है कि जो बड़े कैंडिडेट हैं पाँच करोड़ से कम किसी का खर्च नहीं हुआ होगा।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
चुनाव आयोग अपने घर बैठे रहे, इलेक्शन ऑब्जर्वर सिरपुर और दूसरी जगह दर्शन करने चले जाएं, घूमते फिरते रहें। पाँच पाँच करोड़ रुपए से कम में इन चार कॉन्स्टिट्यूंसी में किसी बड़े कैंडिडेट का खर्च नहीं है,
चर्चा ये है कि पार्टी ने भी दोनों राष्ट्रीय दलों ने दो दो करोड़ रुपए उपलब्ध कराए हैं।
ऐसा जो कि पाँच गुना होता है आयोग की लिमिट के।
हाँ ना पाँच गुना बिल्कुल।
ये तो पार्टी ने दिया है।
जी।
सेठों की बस्ती है रायपुर शहर, यहाँ लोग भी बहुत सारा चंदा देते हैं सबको, पता नहीं कौन विधायक बन जाए, किसके दरवाजे जाना पड़े। एक के साथ तो मेयर की ताकत भी जुड़ी हुई है। दूधाधारी मठ 500-600 साल पुराना, बहुत पुराना और संपन्न मठ है। मैं नहीं जानता महंत जी मठ का पैसा चुनाव में लगा रहे हैं कि नहीं, नहीं लगा रहे होंगे, लेकिन किसी को पैसे की कमी नहीं है यहाँ पे।
बिल्कुल।
इतना खर्च करने के बाद इतने घनत्व वाला शहर जहाँ कदम कदम पे एक के सिर पे दूसरे लोग 10-11 मंजिल तक बसे हुए हैं, वोट नहीं डल रहे हैं। वोट यहाँ से ज़्यादा डल रहे हैं, अगल बगल के गांव गरीब गुरबा के इलाके में वोट डल रहे हैं। क्या वजह है शशांक, आप तो ज़्यादा देखते हो रायपुर मेरे से, क्या वजह है?
देखिए, दो तरह की बातें सामने आई हैं।
हम्म।
पहली बात तो ये प्रशासनिक प्रशासनिक में ये है कि मतदाता सूची तैयार करने के जिम्मा जिला प्रशासन को रहता है, तो वो क्लीनिंग सही ढंग से नहीं हुई।
हम्म। हम्म। ऐसा?
जी।
उसमें क्लीनिंग क्या होता है?
क्लीनिंग ये होता है कि जैसे कोई मृतक हो गया, मर गया, उसका नाम अभी भी मतदाता सूची में दर्ज है,
हाँ हाँ। ओहो, जिनके नाम हट जाने चाहिए थे।
ठीक है, हट जाना चाहिए। दो दूसरी, कोरोना के समय तो बहुत हुए हैं।
हम्म। ऐसा कितने मर गए होंगे? हाँ।
हाँ। दूसरा जो बड़ी चीज़ ये है कि हमारा रायपुर शहर में बहुत सारे लोग किराएदार में रहते, किराए रहते हैं, और वो अक्सर इधर से उधर दो साल, तीन साल, चार साल में जुड़ने जुड़े हुई हैं तो दूसरी जगह चले जाते हैं, तो फिर वो पुराने जगह पे आके वोट नहीं करते हैं।
हाँ हाँ। तो उनके मतदाता सूची में नाम जुड़े नहीं हैं। हाँ।
इस तरह की बातें आ रही है, ऐसी चर्चा है।
अच्छा। अच्छा, ऐसा।
तीसरी चीज़, गांव में एक फ़र्क होता है कि गांव, अच्छा ये सब चीज़ों की जिम्मेदारी वोट का जिम्मेदारी होती पटवारी या नीचे छोटे स्टाफ के मतदाता से क्लर्क, वो सुधारना, उस दिशा में कोई काम नहीं हुआ ठोस या नहीं होता।
हम्म। मतदाता सूची में नाम जुड़वाना, सुधारना यहाँ नहीं हुआ। हम्म।
ग्रामीण क्षेत्रों में क्या होता है, कोटवार एक संस्था है गांव में, तो उसको मान लो जो नहीं वहाँ इसको मालूम रहता है कि कोटवार को कौन मरा है, कौन नहीं मरा है, कौन किस तरह की स्थिति है, कौन नया है, कौन जुड़ा है।
हाँ, जो शहर में नहीं है। हम्म। हाँ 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 हाँ
तो नाम जुड़वाने में पंच सरपंच से लेके सारे लोग एक्टिव रहते हैं, तो उसके कारण ये फ़र्क दिखता।
हाँ हाँ। शहर में कोटवार नाम की संस्था है ही नहीं।
संस्था ही नहीं है।
हम्म
ये काम पटवारी के जिम्मे है, तो पटवारी के पास ज़मीन जायदाद के इतने काम हैं कि वो सब देखने की फुर्सत नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
यही चीज़ पार्षदों के ऊपर भी कुछ
नहीं, पटवारी तो यहाँ के एक एक ऐसे हैं ना जो करोड़पति हैं। हर पटवारी यहाँ करोड़पति रहते हैं यहाँ पे।
हर पटवारी है, बिल्कुल। जी।
और ज़मीन जो है उसके किसी कागज़ वगैरह के मामले में उसमें कोई भागीदारी कर लेते हैं, पार्टनरशिप कर लेते हैं।
जी।
बड़े बड़े पटवारी हैं, इनके तबादले में भी करोड़ों का खेल होता है।
जी। बहुत बढ़िया। जी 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 जी।
ऐसा ही है ना ये? तो उस पटवारी का मतदाता सूची जुड़वाने में क्या दिलचस्पी रहेगी?
क्या इंटरेस्ट,
वो तो खुद ही पाँच करोड़ का चुनाव लड़ सकता है पटवारी, वो क्यों मतदाता सूची में मेहनत करेगा?
बिल्कुल बिल्कुल। एक पटवारी मैदान में है ही, पुराने रामदयाल उइके जी पटवारी थे।
कौन है? अच्छा, वो पटवारी थे पहले, रामदयाल उइके पटवारी थे।
हाँ। जी।
अच्छा, तो ये ये बतलाइए मुझको कि शहर के बारे में आपका कहना है कि जिस आधार पे प्रतिशत निकाला जा रहा है उसमें कुछ फीसदी तो असली वोटर होंगे भी नहीं।
जी। जी। जी, असली वोटर भी नहीं, नहीं जी।
नहीं होंगे।
अच्छा, दूसरी चीज़ इसमें एक तो एक पार्ट ये हुआ, दूसरी चीज़ अब वार्ड चुनाव या दूसरे चुनाव में देखेंगे, वार्ड चुनाव में छोड़े, जिस तरह उत्साह से पोलिंग पार्टी है, मतलब राजनीतिक दल कार्यकर्ता निकालते हैं वोटर,
हम्म हम्म। कार्यकर्ता निकलते हैं। इस बार मैंने सुना किसी ने मेहनत नहीं की है।
मेहनत नहीं की। एक उत्तर में जरूर अपने मेहनत की थी, काफ़ी कुछ संसाधन जोगे थे, लेकिन उसके <laughs> बावजूद परसेंट आप देख सकते हैं कि सबसे कम वहीं रहा।
हाँ हाँ। सबसे कम वही रहा उत्तर में। मैं तो देख रहा हूँ उत्तर जो है निरुत्तर हो गया है खुद ही।
बिल्कुल बिल्कुल।
सबसे कम परसेंटेज, यानी सबसे ज़्यादा खर्चा, सबसे कम परसेंटेज।
बिल्कुल।
माथा फोड़ रहे होंगे कैंडिडेट अपना, कहाँ पैसा इतना डाल दिए, वोटर तो आए ही नहीं, ऐसा होगा।
जी जी।
एक बात बतलाइए, एक तुलेश्वर सिंह नाम के आ, मंत्री थे जोगी जी के समय, किस इलाके के थे?
बिल्कुल, जोगी समय, हाँ। ये प्रेम नगर के, सरगुजा के इलाके।
प्रेम सरगुजा के, जोगी जी के समय के थे ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये शशांक ने कोटवार कहा तो मुझको एक छोटा सा किस्सा याद आ रहा है, बड़ा दिलचस्प किस्सा है। जोगी जी के कैबिनेट में एक मंत्री थे तुलेश्वर सिंह नाम के।
जी बिल्कुल।
उम्र के हिसाब से अपेक्षाकृत नौजवान थे वो, ज़्यादा बुजुर्ग नहीं थे।
जी। नहीं थे।
कद काठी उनकी अच्छी थी, दिलीप सिंह जूदेव जैसा ऊंचा कद था, खूबसूरत थे दिखने में, भले आदमी थे, कपड़े पहनने के बड़े शौकीन थे।
बिल्कुल। भले आदमी थे, बहुत शरीफ थे। बिल्कुल।
वो मैचिंग शर्ट और पैंट, एक ही कपड़े का शर्ट पैंट पहनते थे।
बिल्कुल।
उसमें ऐसा पट्टा वगैरह यहाँ फ्लैप लगे रहता था, कंधे में सामने दो जेब रहते थे।
जी।
याद है आपको तुलेश्वर सिंह का?
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
मैं क्यों सुना रहा हूँ ये किस्सा?
जी।
तुलेश्वर सिंह जब मंत्री बने जोगी जी के समय, मंत्री बनने के बाद घर गए, घर जाके गांव में अपनी माँ के पैर छुए तो बतलाए कि दाई मैं मंत्री बन गया हूँ। तो उनकी माँ बोली ठीक है बेटा चल अच्छा हो गए, अब तो ला कोटवार के कपड़ा पहनना नहीं पड़ी ना करके। उनकी माँ समझती थी कि वो एक जैसा पैंट शर्ट जो पहनते हैं तो विधायक को कोटवार का कपड़ा पहनना पड़ता है। हालांकि उनका रंग बदलते रहता था कपड़े का। तुलेश्वर सिंह ने मुझको ही ये बात बतलाई थी कि माँ उनकी बोली चल अच्छा हो गया, अब ते मंत्री बन गए हैं ना, अब तो ला कोटवार के कपड़ा पहनना नहीं पड़ी ना, ऐसा करके।
जी।
सीधी साधी महिलाएं रहती है गांव की माँ, उनको लगा कि चलो अब बेटा जो है अलग अलग पैंट शर्ट पहन सकेगा, कोटवार का कपड़ा जरूरत नहीं पड़ेगा।
ये उनकी बेटी शशि सिंह अभी जिला पंचायत की सदस्य और भी टिकट की दावेदार थी प्रेमनगर से।
हाँ, ये प्रेमनगर से,
और राहुल जी के साथ जो ये भारत जोड़ो यात्रा में तीन साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर चलने वाली पूरी चली थी।
हाँ, पूरी चली थी। एक बार उनको बुलाना, उनसे बात करेंगे भाई, इतना चलने वाली तो दूसरी किसी को देखा नहीं हूँ मैं, आप कभी उनको बुलाना, बात करेंगे यहाँ पर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
चलिए, ये तुलेश्वर की बात मुझको अचानक याद आ गई क्योंकि तुलेश्वर सिंह ने खुद मुझको ये बात बतलाई थी। हम आते हैं बिलासपुर में। रायपुर के अलावा बिलासपुर एक और शहर है, बड़ा शहर है यहाँ का। उसमें बिलासपुर शहर की जो सीट है उसमें छप्पन दशमलव तीन नौ फीसदी वोट डले हैं, सत्तावन से कम।
जी। जी।
ये करीब करीब रायपुर की चार सीटों जैसा ही हाल है इसका, एक आध सीट से बुरा ही हाल है ये।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन अब बिलासपुर से लगी हुई जो सीटें हैं, इस सीट के आसपास की लगी हुई जो सीटें हैं, इनका हाल देखिए। बेलतरा पैंसठ दशमलव सात एक, जो बिलासपुर का छप्पन है, बेलतरा में आके पलट गया, पैंसठ हो गया वो। पाँच की जगह छः की जगह पाँच, यानी करीब करीब ये नौ फीसदी से ज़्यादा, सवा नौ फीसदी वोट बढ़ गया बिलासपुर से बेलतरा।
जी। जी।
ये बेलतरा वही है ना, ब्राह्मण सीट जिसको बोलते हैं अपन, वही वाली है ना।
बिल्कुल।
बिल्हा एक और सीट है बिलासपुर के पास की ही, वहाँ 69 फीसदी, तेरह फीसदी ज़्यादा है बिलासपुर शहर से, तेरह फीसदी ज़्यादा है बिल्हा।
जी।
बिल्हा में धर्म कौशिक जी लड़ रहे हैं, सियाराम कौशिक।
बिल्कुल, धर्मलाल कौशिक, सियाराम कौशिक कांग्रेस से।
कौशिक समुदाय के बीच में ही सिक्का उछाल देते सस्ते में निपट जाता, नहीं?
बिल्कुल।
ये बिल्हा का हाल है। अब आप देखिए, मैं आता हूं पहले मस्तूरी में, छियासठ दशमलव नौ छः, बिलासपुर से ठीक दस फीसदी ज़्यादा है। मुझको क्यों याद पड़ रहा है कि मस्तूरी जो है ये शेड्यूल्ड कास्ट रिजर्व सीट है।
जी। शेड्यूल कास्ट से, बिल्कुल।
आप देखिए, जिनको लोग कहते हैं कि ये कम पढ़े लिखे हैं, ये गांव के लोग हैं, ये दलित है, ये आदिवासी हैं, ऐसा कहते हैं लोग। आप देखिए बिलासपुर शहर जिसमें हाई कोर्ट जजों का भी वोट होगा, बड़े बड़े हाई कोर्ट वकीलों का वोट होगा, ऐसे शहर में उससे ज़्यादा मस्तूरी जो रिजर्व सीट है, गांव की सीट है, वहाँ पे दस फीसदी ज़्यादा वोट है, साढ़े दस फीसदी ज़्यादा वोट हैं बिलासपुर शहर से।
जी। बिल्कुल। जी।
अब मैं आता हूँ एक और सीट कोटा, जो लगी हुई है बिलासपुर से, चौहत्तर दशमलव एक छः, अट्ठारह फीसदी ज़्यादा वोट हैं बिलासपुर शहर से। यानी बिलासपुर के दाएं बाएं चारों तरफ आप घूम लीजिए, हर जगह की हालत जो है बिलासपुर शहर से ज़्यादा अच्छी है।
जी।
कम से कम नौ फीसदी वोट ज़्यादा है, ज़्यादा से ज़्यादा अट्ठारह फीसदी वोट ज़्यादा है।
बिल्कुल।
क्यों हुआ होगा ऐसा?
वही कारण मुझे ये ये भी समझ में आ रहा है।
हम्म।
इसके अलावा एक और बड़ा कारण
यानी आपकी बात से मेरे को ऐसा लग रहा है कि हिंदुस्तान में लोकतंत्र को सफल बनाना हो तो शहरों में कोटवार रहना जरूरी है।
जी। दूसरी चीज़ ये है कि मतदाता सूची की तरफ ध्यान कम है, ऐसा मुझे लग रहा है। एक जी।
लेकिन आप एक बात बताओ, ये शहर है, यहाँ कंप्यूटर है, यहाँ अफसर है, सरकारी ऑफिस है, छोटे छोटे गांव में तो सूची वहाँ भी तो नई बनती है, वहाँ भी लोग मरते हैं, कोरोना में सभी जगह मरे होंगे लोग, वहाँ गांव के लोग शहर पढ़ने आ जाते हैं, गांव के लोग काम करने बाहर चले जाते हैं, रायपुर में तो जो बस जाते हैं मुश्किल से छोड़ते हैं इसको, तो वो गांव में ये हाल नहीं हुआ, वहाँ से भी तो लोग गए होंगे बाहर।
जी। जी। जी जी। जी। जी जी। नहीं गया हुआ है, लेकिन लोगों की जानकारी में होगा, वहाँ रहता है।
हम्म।
तो जानकारों का कहना है कि
यानी आपका ये कहना है कि जो छोटे जगह हैं, गांव हैं, वहाँ लोग पहचानते हैं एक दूसरे को और तुरंत वोटर लिस्ट में चेंज हो जाता है, सुधार हो जाता है, जो कि शहर में नहीं हो पाया होगा।
जी। पहचानते हैं। जी। नहीं होता है। इसके अलावा एक और बड़ी चीज़ है, अभी ये सारे ये जो चुनाव है वो त्योहारों के बीच हुए हैं।
हम्म। हम्म।
अब त्योहारों के बीच में अभी आज से मेरे ख्याल से कल से छठ शुरू हो गया है, है ना।
हाँ हाँ हो गया।
और हमारे आसपास रायपुर हो या बिलासपुर में यूपी बिहार के लोग बड़ी संख्या में रहते हैं, बहुत सारे लोग चले गए चले गए।
हाँ तो ये लोग बिहार चले गए होंगे। मुझको ध्यान है, हमारे यहाँ अपने स्टूडियो में देखा होगा, बीच बीच में एक पत्रकार आती हैं, रजनी ठाकुर, उन्होंने वोट की अपील भी की थी, एक दो बार मुझको इंटरव्यू भी किया था।
जी। जी।
वो अभी गई हुई हैं बिहार तीन दिन पहले से, कुछ मुझको नहीं मालूम है वोट डाल के गई हैं कि पहले से चली गई हैं।
जी।
वो अपने परिवार सहित बिहार गई हैं पूजा करने के लिए, छठ की पूजा के लिए। और मुझको उन्होंने मैसेज भी किया कि सर वहाँ से लौटते में मैं आपके लिए प्रसाद और क्या ठकुआ है, क्या बोलते हैं उसको, ऐसा कुछ वो लेके आऊँगी, वहाँ की बिहार की कोई मिठाई रहती है वो।
हाँ, उसी तरह का कुछ रहता।
तो ये बात आप सही बोल रहे हो, लोग ऐसे जाते हैं बाहर।
दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ इसकी सीएम भूपेश बघेल और विपक्ष के नेता रमन सिंह मांग भी थी की थी कि चुनाव आयोग से
इन्होंने मांग भी की थी चुनाव आयोग से कि हमारे यहाँ छठ बड़ी संख्या में, मुझको ध्यान है ये जो उरला सिलतरा इला गोगांव ये इलाका है, यहाँ भी बिहार के बहुत लोग रहते हैं।
जी। शहर में भी बहुत लोग थे हाँ।
तो आपका ये कहना है कि त्यौहार की वजह से भी कमी होगी, मतदाता सूची ठीक नहीं बनी, इसलिए ज़्यादा दिख रहे हैं वोटर जो कि रह नहीं गए हैं, ऐसा।
कमी होगी। जी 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 जी। इसके अलावा एक चीज़ और बात सामने आई है, कुछ फैशन मतलब बहुत संपन्न लोग दिवाली के बाद छुट्टियों मनाने वो चले जाते हैं, उनको बहुत ज़्यादा वोट पे फ़र्क नहीं पड़ता,
हम्म। अच्छा, वो परवाह ही नहीं करते वोट का।
परवाह नहीं करते। बहुत सारे लोग आसपास छुट्टियां देखते हुए अपन निकल जा रहे हैं, कोई काना
हाँ। अच्छा, कोई कान्हा किसली चले गया, कोई चित्रकूट चले गए, ऐसे।
जी इस तरह का।
अच्छा,
तो ये भी एक कारण है। और मैं ले हाँ जी
लेकिन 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 मुझको एक बात बतलाओ आप आप बात बहुत अच्छी अच्छी कर रहे हो, वकील रहते तो मुकदमा जीत भी जाते। आपके साथ दिक्कत यह है कि सामने मैं बैठा हुआ हूँ, इसमें से छठ, लोगों का मरना, कोटवार का न होना, ये 2003 में नहीं था क्या? छठ क्या 2003 के बाद चालू हुई है? 2003 में भी थी।
बिल्कुल
लोगों के पास पैसा 2003 में भी था, 2008 में भी था, 2013 में भी था, 2018 में भी था। मैं 2003 से लेके आज तक के आंकड़े देख रहा हूँ, रायपुर की चार सीट में इतना कम वोट किसी चुनाव में नहीं गिरा जितना अभी गिरा है।
जी।
तो आपकी जितनी बात है, 2003 में जोगी जी कोटवारी व्यवस्था खत्म थोड़ी की है, शहर में था ही नहीं कोटवार यहाँ।
नहीं, आप ठीक कह रहे हैं कि, लेकिन फिर भी एक बड़ा कारण मुझे ये भी लग रहा है।
हम्म हम्म
दूसरी चीज़, मैं जहाँ हैवी पोलिंग होती है, मैं इसमें भी आगे आगे आधा रह गई थी बात, जैसे मुस्लिम बस्तियों और निचली बस्तियों में जहाँ के एक तरह के एक के यहाँ के पार्षद जो जिन के आए हैं वो एजाज ढेबर, मैं रायपुर की बात कर रहा हूँ, और दूसरे क्षेत्र में रहते हैं वो है विखा प्रमोद दुबे दो बड़ा।
हम्म हाँ। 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 हम्म
मैं वहाँ का वो वोटिंग शेयर देख रहा था, तो पिछले चुनाव के मुकाबले बारह बारह फीसदी कम हुए वोटिंग, कम हुआ है।
हम्म हम्म कम हुआ है, इतना वोट कम हुआ है।
ये मतलब ये लोग करा नहीं पाए।
हाँ, ये लोग करा नहीं पाए। अब आप आए मुद्दे पे, आप कांग्रेस के ये दो बड़े नेता यहाँ वोटिंग करा नहीं पाए, इसको आप आखिरी में बतला रहे हो।
श्याम हम्म जी जी। जी
मैं बार बार आपको पूछ रहा हूँ, कोई और बात है क्या करके?
जी
असली बात यह है कि बड़े बड़े दिग्गज अपने खुद के वार्ड में महंत जी के लिए वोटिंग नहीं कराए, करा नहीं पाए कि नहीं कराए, क्या है?
जी जी। नहीं करा, अभी तो ये नहीं करा पाया वाली बात नहीं आ रही है अभी तो।
यानी नहीं कराए होंगे, ऐसा भी हो सकता है सोच समझ के कि सीट खाली रहे यहाँ पे कांग्रेस के लिए।
नहीं, अब कांग्रेस में कुछ भी संभव है।
देखिए, मैं कई इलाकों में घूमा हूँ, लोगों का कहना है कि हमारे यहाँ ये राक्षस जैसा इतने साल से बैठ गए हैं, इसको हम हटाएंगे नहीं तो हमारा रास्ता कैसे खुलेगा। हम तीस साल से इन्हीं को वोट देते आ रहे हैं, हटाएंगे नहीं तो रास्ता कैसे खुलेगा, हम कहाँ जाएंगे। कहीं ब्राह्मण विधायक है तो वहाँ ओबीसी के लोग बोलते हैं, मुझको जो बोले, मेरे मन की भावना नहीं है, मुझको बोले ये बामन देवता ऐसे यहाँ बैठ गए हैं, किसका पाँव बोलते थे, अंगद का पाँव, किस, ये अंगद के पाँव जैसे जम गए हैं बामन देवता, हिले नहीं यहाँ से, तो हम मन का एकड़ एकड़ टूरा के पर्ची बांटबो का एकर बाद में, ऐसा मुझको एक जगह कहा लोगों ने।
अंग अंगद का पाँव।
तो ये हो रहा है।
जी।
तो ये भी हो सकता है कि प्रमोद दुबे, एजाज ढेबर ये इस सीट को खाली भी रखना चाहते हो महंत जी वाली। बोलना ठीक है कि नहीं है ऐसा?
बिल्कुल, अभी तो कहना कठिन है कि इस तरह का कुछ हो, लेकिन एक कारण जी जी बिल्कुल आशंका।
ऐसा। लेकिन मैं तो आशंका बता रहा हूँ, कुछ लोग कुछ लोग कुछ लोग दुष्ट रहते हैं, उनके मन में ऐसी भी आशंका आती है। मैं मान के चलता हूँ कि इन लोगों ने महंत राम सुंदर दास का ईमानदारी से काम किया होगा। हालांकि बृजमोहन अग्रवाल की साख इतनी मजबूत है कि लोगों का ये मानना है कि विपक्ष के आधे लोग विपक्ष में रहते रहते बृजमोहन का भी काम करते रहते हैं।
दूसरा एक चीज़, एक चर्चा और भी रही कम की, तो ज़्यादातर चेहरे पुराने हैं।
हम्म अच्छा,
एक कारण ये भी आ रहा है कि ज़्यादातर चेहरा पुरा ज़्यादातर चेहरे पुराने हैं, उनको देने का क्या मतलब, इस तरह का कोई नया फ्रेश कैंडिडेट।
हाँ। हाँ, यानी ये शम्मी ये शम्मी कपूर की फिल्म टाइप हो गया। अब हम अपने पिताजी के समय से देखते आ रहे थे और कितना देखेंगे।
बिल्कुल। जी।
यानी कुछ वोटर ऐसे होंगे रायपुर के, जो आप बोल रहे हो उस हिसाब से बोल रहा हूँ मैं, जिनको बृजमोहन को देख के लगता होगा ये तो मेरे अन्नप्राशन में भी आए थे, जब मैं पैदा हुआ था तब भी आए थे, और मैं मेरे माँ बाप का शादी का एल्बम देख रहा था उसमें भी आए थे, तब भी ये मंत्री थे, अभी भी यही चले आ रहे हैं, ऐसा लग रहा होगा कई लोगों को।
जी।
यानी
बहुत तरह की चर्चा बात, अब चूँकि इतने कम वोटिंग हुई है तो चर्चा तो बहुत सारे की हो।
हाँ, कुछ ना कुछ हमको चर्चा करना ही है, कोई ना कोई हमको आ, उसका बहाना ढूंढना है क्यों हुआ होगा ऐसा।
बिल्कुल।
लेकिन मैं आपको एक दिलचस्प बात बताता हूँ जो बिल्कुल बहाना नहीं है। देश के एक सबसे बड़े राजनेता थे राम मनोहर लोहिया, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया। उन्होंने एक बार कहा था, जिंदा कौमें पाँच बरस इंतजार नहीं करती। उनके कहने का मतलब ये था कि वोट तो पाँच साल में एक बार डलता है, लेकिन जो कौम जिंदा रहती हैं, जिस जमहूरियत में, जिस डेमोक्रेसी में लोग जिंदा रहते हैं, वो पाँच साल इंतज़ार नहीं करते हैं।
जी।
पाँच साल के पहले वो क्रांति कर देते हैं, आंदोलन करते हैं, सरकार का या अपने प्रतिनिधि का जीना हराम कर देते हैं।
बिल्कुल।
उनकी बात को जब मैं सुनता हूँ कि जिंदा लोग, जिंदा कौमें पाँच साल इंतज़ार नहीं करती, तो मुझको लगता है कि रायपुर जैसा शहर, राजधानी, जहाँ 500 मीटर से दूर पोलिंग बूथ नहीं है, सब चीज़ घर के पास है, जहाँ जहाँ पर्चियाँ, मेरे घर में 12-14 पर्चियाँ आई है, ये हाल है जहाँ पर्चियों का, वहाँ पर अगर इतनी कम वोटिंग हो रही है तो मुझको लगता है यहाँ लोहिया की बात भी लागू होती है कि अगर ये जिंदा लोगों का शहर होता तो ये पाँच बरस इंतज़ार नहीं करता, बीच में भी बगावत करता, बीच में आंदोलन करता, बीच में नारे लगाता, बीच का तो छोड़ दीजिए, पूरे पाँच बरस के बाद चुनाव हो रहा है तो यहाँ के लोग सोए पड़े हैं।
जी। बिल्कुल।
ये राजधानी है कि कब्रिस्तान है शशांक? मुझको तरस आ रहा है अपने आप के ऊपर कि मैं इसी रायपुर शहर में रहता हूँ, यहीं के एक पोलिंग बूथ में वोट डालने गया था। जिस बूथ में मैं गया था वहाँ पे जो नंबर मेरा था, बहुत सारे बूथ थे वहाँ, एक दर्जन से ज़्यादा, जो नंबर मेरा था उस पर बहुत लंबी लाइन थी। पचपन मिनट करीब मुझको इंतज़ार करना पड़ा, निकल के मुझको एक लाइव टेलीकास्ट पे बैठना था, उनके फ़ोन बार बार आ रहे थे, तो भी मुझको लगा कि लाइव टेलीकास्ट चाहे देर से हो शुरू, मैं जाके ये वोट डालूंगा। और मुझको अच्छा लग रहा था कि मैं कतार में इतने पीछे हूँ, मेरे सामने इतने लोग हैं, अच्छा लग रहा था मुझको।
जी।
लेकिन जब मैं आंकड़े देखता हूँ तो मुझको तरस आ रहा है देखकर ये इस शहर के राजधानी रायपुर कहे जाने वाले शहर के लोग सोचें कि क्या आप इसको राजधानी कहने के हकदार हैं, या आप राम मनोहर लोहिया के शब्दों में जिंदा कौम कहलाने के लायक नहीं है। अगर आपके वोट डालने का ये हाल है, आप अपने बारे में सोचिए। चुनाव तो आते जाते रहेंगे, आपके वोट न डालने से भी अगर कोई ख़राब उम्मीदवार चुन के आएंगे, अगर ख़राब पार्टी चुन के आएगी, ख़राब सरकार बनेगी, तो एक बात जान लीजिएगा कि बस्तर के उस बीजापुर के उस दूर के गांव के लोग जिम्मेदार नहीं रहेंगे। उन्होंने सौ फीसदी वोट डाले थे, आप जिम्मेदार रहेंगे, जो कि आप रायपुर जैसे शहर में बसते हैं, फ़ख्र करते हैं, जिस शहर के ऊपर सरकार अनुपातहीन ढंग से हजारों करोड़ रुपया ज़्यादा खर्च करती है शहर के किसी भी दूसरे हिस्से के मुकाबले। अगर आप बिलासपुर में रहते हैं, जहां हाई कोर्ट के जज बसते हैं, जहां हाई कोर्ट के वकील बसते हैं, जहां रात दिन संविधान और कानून की बात होती है, वहां रह के अगर आपको वोट डालना नहीं सूझता है तो आप अपने बारे में सोचिए। मेरी तरफ से बिलासपुर और रायपुर के लोगों को एक एक आईना, उसको देखिए, अपने बारे में सोचिए। मैं लोहिया की बात को बार बार दोहराना नहीं चाहता, कई लोग ज़्यादा चर्चा मुर्दों की सुन के डर जाते हैं। फिर मिलेंगे। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन की बटन दबाइए, लाइक कीजिए, इसके लिंक दूसरे लोगों को भेजिए, अपने दोस्तों को। हो सकता है अगले किसी चुनाव तक वो जिंदा कौमों में शामिल होना चाहें, हो सकता है आप नहीं भी हो सके, कोई बात नहीं, आपके दोस्त शायद हो जाए, पुण्य आपको भी मिलेगा थोड़ा सा लोकतंत्र में। फिर मिलते हैं।